Hello students, good morning. मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, ऋग्वैदिक काल और जो वैदिक काल था उसके बारे में हमने पढ़ लिया है। तो वैदिक काल का ही एक पार्ट है ऋग्वैदिक काल। आज हम इस वीडियो में ऋग्वैदिक काल की धार्मिक दशा, धार्मिक जीवन और धार्मिक स्थिति, इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। तो जो आर्य लोग थे उनका कैसा धार्मिक जीवन था, वो किस हिसाब से ईश्वर की पूजा अर्चना करते थे, किस प्रकार की आस्था रखते थे, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, थोड़ा सा मैं आपको ऋग्वैदिक काल के बारे में इंट्रोडक्शन दे, दे देती हूँ यहाँ पर। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसके पतन के बाद वैदिक काल का उदय होता है। वैदिक काल के जन्मदाता आर्य थे और वैदिक काल का समय क्या था? 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। और जो वैदिक काल है उसको दो भागों में डिवाइड किया हुआ है, ऋग्वैदिक काल और एक है उत्तर वैदिक काल। तो जो ऋग्वैदिक काल है इसका टाइम था 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व। तो हम 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के बारे में पढ़ेंगे। और ऋग्वैदिक काल क्या था ये हमने पहले पढ़ लिया है, तो आप पहले वाले वीडियोज़ को देखिएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोज़ देखने को मिले। अब देखिएगा ऋग्वैदिक काल की जो धार्मिक दशा है ये क्या थी। तो देखिएगा, ऋग्वैदिक आर्यों का धर्म साधारण था, कर्म पर आधारित धार्मिक व्यवस्था थी, अर्थात जो जैसा कर्म करेगा उसे वैसा ही फल मिलेगा, ऐसी मान्यता थी ऋग्वैदिक काल के लोगों की। कन्या की विदाई के समय दिया जाने वाला दान वहतु कहलाता था, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं आपको ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये वहतु कई बार पूछ लेते हैं। तो देखिएगा, ऋग्वैदिक काल में कन्या की विदाई के समय दिया जाने वाला दान क्या कहलाता था? वहतु कहलाता था। तो ऋग्वैदिक धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा अभी। साधारण तथा आडंबर रहित और कर्म कांड रहित धर्म था। देवताओं का मानवीकरण किया गया था, प्रकृति का दैवीकरण किया गया था और प्रवृत्ति मार्गी धर्म था। तो देखिएगा, धर्म के दो स्वरूप होते हैं, एक प्रवृत्ति मार्गी धर्म और एक निवृत्ति मार्गी धर्म। निवृत्ति मार्गी धर्म कौन सा होता है? जिसमें लोगों को संसार से किसी प्रकार का मोह नहीं होता, और प्रवृत्ति मार्गी जो सांसारिकता में जीता है, जिसको संसार से मोह होता है। जैसे हम लोग हैं, हम भी आर्यों की संतान है, तो हमें क्या है कि हम संसार से बहुत लगाव रखते हैं, इसी के बंधन में हम बंधे हुए होते हैं और हमारा जीवन यापन चलता रहता है। इसी प्रकार से जो ऋग्वैदिक काल के जो आर्य थे वो भी क्या थे? प्रवृत्ति मार्गी आर्य थे, ठीक है।
धर्म में पुरुष देवताओं की प्रधानता थी, यज्ञ का प्रचलन सीमित था और उसमें कर्मकांड एवं बलि का प्रचलन नहीं के बराबर था। ऋग्वैदिक आर्यों की सोच उपयोगितावादी थी। उपयोगितावादी मतलब अधिकतम मनुष्यों के लिए अधिकतम सुख सुविधाएं, ठीक है ना। तो जब सुख सुविधाओं की मनुष्य को जो लालसा होती है, लालच होता है, उसके चक्कर में वो आगे से आगे भागता रहता है। तो ऐसे ही क्या थे, ऋग्वैदिक काल के आर्य थे। इस काल की मुख्य उपासना पद्धति प्रार्थना थी। तो मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे कि ऋग्वैदिक काल में किसी भी मंदिर का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है। जो लोग थे, जो आर्य थे, वो क्या करते थे, उनकी पद्धति क्या थी उपासना की, वो थी प्रार्थना, वो प्रेयर करते थे। इस संसार को आर्य कष्ट या दुख का कारण नहीं मानते थे, ठीक है ना। हम कह सकते हैं कि आर्य भौतिकवादी थे। मोक्ष की संकल्पना का विकास नहीं था। मृत्यु के बाद दुश्मनों के लिए सोचते थे, संसार में प्रवृत्त थे, इसी जीवन को वो अच्छा मानते थे। प्रार्थनाओं में भौतिक सुविधाओं की मांग करते थे। देवियों की तुलना में देवताओं को उच्च स्थान प्राप्त थे। वैदिक काल में कुछ देवताओं की तुलना पशु रूप में होती थी, जैसे अहिर अहि बुर्धन्य, अज एकपाद, इंद्र जिसको वृषभ माना गया है, और सूर्य देगवान घोड़ा, इंद्र की कुतिया सरामा जो आर्यों की गायों को खोजने का कार्य करती थी। पशु पूजा इस काल में नहीं होती थी। दोष को सबसे प्राचीन देवता माना गया है। दोष देवता की पत्नी पृथ्वी को बताया गया है। इंद्र, अग्नि, वरुण को सर्वोच्च देवता माना गया है। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि ऋग्वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता कौन से हैं, सर्वोच्च देवता कौन से हैं, वो आपके हैं इंद्र, अग्नि और वरुण। सोम देवता को ऋग्वेद में 114 सूक्त समर्पित हैं तथा सोम देवता इसे वनस्पति का देवता कहा गया है। अब देखिएगा मित्र, तो मित्र है ये वरुण से संबंधित देवता हैं। मित्र को प्रतिज्ञा का देवता माना गया है। अश्विन या फिर नासत्य, तो अश्विन या नासत्य ये चिकित्सा का देवता था और इसे बीसक या फिर वैद्य भी कहा गया है। अगले देवता है मरुत, तो ये आंधी के देवता थे। यम ये मृत्यु के देवता थे। पूषण ये सड़क चारागाह है एवं पशुपालन के देवता थे।
अगले देवता हैं विष्णु। विष्णु को तीन कदम वाले देवता भी कहा गया है और विष्णु का संबंध है वो यज्ञ से था। रुद्र, तो रुद्र है ये अनैतिक आचरण से संबंधित देवता थे। ऋग्वैदिक काल की देवियां, कई बार पूछ लेते हैं ऋग्वैदिक कालीन दो देवियों के नाम बताओ, या फिर जो अरण्य ये कौन सी देवी थी, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो देखिएगा, उषा, निशा, पृथ्वी, सरस्वती, अरण्य, अरण्य कौन थी? जंगल की देवी, उर्वशी, अप्सरा और अदिति देवताओं की माता आदि देवियों के नाम भी मिलते हैं। ऋग्वेद में ऋषभदेव, आदिनाथ, ऋषभदेव को आदिनाथ भी कहा गया जो प्रथम तीर्थंकर थे, तथा अरिष्टनेमी, अरिष्टनेमी बाईसवें तीर्थंकर थे, के नाम का उल्लेख मिलता है। तो देखिएगा, हमने जैन धर्म में तीर्थंकरों के बारे में पढ़ा हुआ है, तो आप अच्छे से वहां पे जैन धर्म के तीर्थंकरों के बारे में देखिएगा वीडियो। अब अगले देवता आते हैं इंद्र। तो ऋग्वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता इंद्र है। इसे इसे वर्षा का देवता भी कहा गया है। इंद्र को 250 सूक्त समर्पित हैं। और इंद्र के अन्य नाम क्या क्या थे? तोनन, पुलुसी, पुरंदर, पुरभिद, अत्सुजीत, वज्रपाणि, ठीक है ना। पृथ्वी व धोस के पुत्र इंद्र थे, अग्नि के भाई इंद्र थे, मरुत इंद्र का सहयोगी था। वृत नामक राक्षस को मारने में इंद्र की सहायता विष्णु ने की थी। वृत कौन था? एक राक्षस था, अकाल का राक्षस। तो इसको मारा किसने था? इंद्र ने, और इसकी सहायता विष्णु ने की थी। अगले देवता आते हैं अग्नि। तो 200 सूक्त अग्नि को समर्पित हैं। ये दूसरे प्रमुख देवता हैं। यज्ञ व ग्रह के देवता, पथ प्रदर्शक, घर का अतिथि और पुरोहितों के देवता अग्नि है। देवता तथा मनुष्य के बीच मध्यस्थ किसे कहा गया है? अग्नि को। अगले देवता आते हैं वरुण। तो वरुण को तीस सूक्त समर्पित हैं। इन्हें जल के देवता भी कहा गया है, इन्हें राजा या असुर भी कहा गया है। और ऋतस्य गोपा, रित अर्थात नैतिक नियम के संरक्षक, तो ऋतस्य गोपा किसे कहा गया है? वरुण को। वरुण विशिष्ट प्रकार के देवता हैं जो प्रार्थना या यज्ञ से प्रसन्न नहीं होते। इनको प्रसन्न करने के लिए जीवन चरित्र भी अच्छा चाहिए।
अब देखिएगा यहाँ पे ऋग्वैदिक काल में क्या था कि क्षेत्र के आधार पर देवताओं को बांटा गया था। इससे कई बार क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। तो देखिएगा, आकाशीय देवता, अंतरिक्ष लोक या वायुलोक के देवता और एक थे भूलोक या फिर पृथ्वी लोक के देवता। तो आकाश लोक के देवता कौन थे? वरुण, मित्र, सूर्य, उषा, पूषण, विष्णु, आदित्य और अश्विन। इसी प्रकार अंतरिक्ष लोक के देवता कौन से थे? यम, मरुत, इंद्र, रुद्र, पुरन्य, वायु, वात, आपह, प्रजापति और अदिति। फिर देखिएगा भूलोक या फिर पृथ्वीलोक के देवता सरस्वती, पृथ्वी, अग्नि, अरवई, सोम, बृहस्पति, अपानपात, मातृस्वन और नदियों के देवता। ये कौन से देवता थे? पृथ्वीलोक के देवता। तो देखिएगा हमने इस वीडियो में ऋग्वैदिक काल की धार्मिक दशा के बारे में पढ़ा है। आगे के वीडियोज में हम ऋग्वैदिक काल के जो सामाजिक स्थिति है, आर्थिक स्थिति है और जो उत्तर वैदिक काल है, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो आप बने रहें यूट्यूब चैनल india olddays पे। धन्यवाद।